Rahul Gandhi ने एक बार फिर अपनी पोल खुद ही खुलवा ली है। यात्रा पर निकले Rahul Gandhi बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, लेकिन खुद ही एक्सपोज हो जा रहे हैं। राहुल Ram Mandir से कुंठा पाल कर बैठ गए हैं। Rahul Gandhi रोज के रोज Ram Mandir में खामियां गिनाने लगे हैं। राम जो इस देश के आराध्य, राम जिनके दर पर हर वर्ग का व्यक्ति पहुंचता है, राहुल उसमें भी खामियां देख रहे हैं। Rahul Gandhi जिस तरह की राजनीति करते हैं, उसका सबसे बड़ा दुर्भाग्य यही है कि राहुल की राजनीति में धरातल के मुद्दों की कमी और जनता की नब्जें टटोलने में नाकाम नजर आते हैं। Rahul Gandhi को समझ ही नहीं आ रहा है कि देश के भीतर राम की बयार बह रही है। राम के सामने सभी नतमस्तक हैं, राम सभी को एक समान ही अपनाते हैं, लेकिन राम की प्रतिष्ठा को ठुकराने वाले राहुल और Congress न राम को उन्नीस सौ बानवे में समझ पाए थे और न ही 2024 में समझ पा रहे हैं। आखिर कैसे यूपी पहुंचते ही Rahul Gandhi ने Ram Mandir के बारे में अनर्गल बयानबाजी की है, बताते हैं आपको। Rahul Gandhi ने कहा कि अरबपतियों के लिए कालीन बिछी है, गरीबों के लिए कुछ नहीं है। टीवी में ऐश्वर्या राय डांस करते हुए और अमिताभ बच्चन बल्ले बल्ले करते दिखेंगे, लेकिन किसी गरीब की समस्या नहीं दिखेगी। राहुल ने लोगों से पूछा कि Ram Mandir आयोजन में क्या कोई गरीब दिखा, क्या मजदूर दिखाई दिया? वहां अमिताभ बच्चन, ऐश्वर्या राय, अडानी और अंबानी दिखाई दिए, देश की राष्ट्रपति भी नहीं दिखे। Ram Mandir का आयोजन अरबपतियों और फिल्म स्टार का कार्यक्रम था। बिहार से यूपी में प्रवेश करने के बाद राहुल ने नेशनल इंटर कॉलेज के ग्राउंड में जनसभा को संबोधित करते हुए अमिताभ बच्चन और ऐश्वर्या राय का नाम छह बार लिया। Rahul Gandhi ने कहा कि बॉर्डर पर आते ही पता चल गया कि यूपी में आ गए हैं। कहा कि अगर आप Modi के मित्र हो तो जो भी चाहिए ले लो, ज़मीन चाहिए ले लो, रेल चाहिए ले लो, जो भी एयरपोर्ट चाहिए ले लो, मोबाइल चाहिए ले लो। देश में आज दो हिंदुस्तान बन रहे हैं। एक हिंदुस्तान एक परसेंट वाला है, इसमें ये लोग हवाई जहाज़ में उड़ते दिखाई देंगे। उसमें एक तरफ ऐश्वर्या राय नाचते हुए दिखेंगी, अमिताभ बच्चन बल्ले बल्ले करते दिखाई देंगे, शाहरुख खान दिखेंगे, विराट कोहली दिखेंगे, क्रिकेट टीम भी दिखाई देगी, लेकिन वहाँ कोई भूखा नहीं दिखेगा, कोई बेरोजगार नहीं दिखेगा, कोई अग्निवीर नहीं दिखेगा। राहुल ने कहा कि ये दो विचारधारा की लड़ाई है। एक विचारधारा भाई को भाई से लड़ाती है और आपकी जेब से धन निकालकर दो तीन अरबपतियों को दे देती है। दूसरी विचारधारा नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोलती है, आपका हक आपके हवाले कर देती है। यही राजनीतिक लड़ाई हो रही है। तो आपने देखा कैसे Rahul Gandhi ने Ram Mandir पर बयान देकर Congress की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। एक तो Congress ने रामलला की प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम का बहिष्कार किया और अब Rahul Gandhi मंदिर के उद्घाटन समारोह पर सवाल उठा रहे हैं।
क्या ये हिंदुओं का अपमान नहीं है? क्या Rahul Gandhi ऐसी ही बातें किसी दूसरे धर्म के बारे में बोल सकते हैं? क्या किसी दूसरे धर्म से जुड़े धार्मिक स्थलों के बारे में Rahul Gandhi ये सवाल कर सकते हैं? Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।